स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education jagat पे। दोस्तों, stet2019 का जब से फॉर्म आया है उस समय से शिक्षक बहाली को पूर्ण कराने के लिए बहुत से अभ्यर्थी अपना योगदान दे रहे हैं, जिसमें से Alok जी और नीरज जी शुरू से ही इस प्रक्रिया में लगे हुए हैं और तन मन धन हर चीज़ से हर चीज़ से निस्वार्थ भाव से शिक्षक बहाली को पूर्ण कराना चाहते हैं। इसी बीच एक नया चेहरा आया अनिल जी का। अनिल जी भी तन मन धन और निस्वार्थ भाव से शिक्षक बहाली को पूर्ण कराने में अपना योगदान दे रहे हैं। इस तरीके से ये तीन लोग मेरिट के लिए लड़ रहे हैं और इस बहाली को पूरा करवाना चाहते हैं। लेकिन बात आती है कि इन तीनों की आपस में बनती क्यों नहीं है, या कभी ये एक होते हैं, कभी अलग हो जाते हैं, कभी एक दूसरे की तारीफ करते हैं, कभी एक दूसरे की बुराई करते हैं, ऐसा क्यों? तो इसका सिर्फ एक ही एक कारण है, वो है पैसा। और ये पैसा कहाँ से आता है? ये पैसा आपके और मेरे जेब से आता है। यानी कुल मिला के जितने भी अभ्यर्थी हैं स्टेट के, चाहे वो मेरिट के हो या नॉट मेरिट के हो, नॉट मेरिट में भी नेता बने, कुंदन आया और उनने उसने सबसे पैसे इकट्ठे किए और बाद में बंटवारा हो गया। बंटवारा होने के बाद तीन चार लोग पैसे लेके निकल गए। कुंदन का दिल पिघल गया, उसने बोल दिया इसने इसके पास इतने लाख रुपए हैं, इसके पास इतने लाख रुपए हैं, इसने माफ़ी मांग ली। या हो सकता है कि इसको पूरा पैसा ना मिला हो इसलिए इसने माफ़ी मांगी। ऐसे ही मेरिट में भी है। मेरिट में भी जब नॉट मेरिट में उतना पैसा इकट्ठा हो सकता है तो मेरिट में समझ सकते हो कितना पैसा इकट्ठा हो सकता है, क्योंकि मेरिट में तो जॉब मिलनी ही है, सबको पता है मिलना है, आज नहीं तो कल मिलना ही है, तो सबने पैसा दिया होगा, किसी ने कम किसी ने ज़्यादा, तो मेरिट में कितना पैसा इकट्ठा हुआ हुआ होगा। लेकिन उस पैसे का कुछ भी हिसाब किताब इन तीनों में से कोई नहीं देता। हाँ, एक बार अनिल जी ने हिसाब किताब दिया था, अच्छा लगा। लेकिन इन तीनों के बीच लड़ाई क्यों होती है? तो यही है, पैसा है, क्योंकि चंदा का पैसा जो है आपस में सही से बट नहीं पाता है, जो मांगता है वो उसमें अपना हिस्सा ज़्यादा लेता है। अब मान लीजिए अनिल जी नए नेता बनकर जब उभरे थे, आए थे जुलाई के आसपास, फिर उसके बाद धीरे धीरे यूट्यूब पे आए, धीरे धीरे करते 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 ये स्टेट वर्किंग कमेटी के सदस्य बन गए, अध्यक्ष बन गए। उसके बाद Alok जी और इनके बीच खूब बन रहा था, अच्छा था सब कुछ। लेकिन अनिल जी चंदा मांग रहे थे, चंदा मांगते थे, आंदोलन करते थे। और आंदोलन क्या था, सुबह जाते थे पटना में बैठते थे और शाम को वापस घर पे आ जाते थे। यही आंदोलन है। आज भी ये कार्यक्रम चल रहा है, इसको आंदोलन कहा जाता है और ये सफल आंदोलन है। निष्कर्ष ये निकलता है अंत में सफल है। मान लिए सफल है, आज सबको नौकरी शायद मिल जाती होगी, अगले दिन फिर कैंसिल हो जाती है। सफलता का मतलब यही है कि नौकरी के लिए आंदोलन हुआ था, नौकरी मिल गई तो सफल हो गया आंदोलन, ठीक है। तो इस आंदोलन के लिए पैसे मांगा जाता है कि सुबह जाएंगे और शाम को वापस आ जाएंगे। तो इस आंदोलन के लिए पैसा आप लोग बिल्कुल भी मत दीजिए। सुबह जाना और शाम को वापस आ जाना, इस आंदोलन में के लिए पैसा आपको नहीं देना चाहिए।
और ये चाहे आलोक जी बोल भी मना करते हैं और भी अन्य सदस्य मना करते हैं, यहाँ तक कि बिहारी जो द बिहारी चैनल है वो भी मना करता है। आज मैं भी मना कर रहा हूँ, इस आंदोलन के लिए पैसे नहीं देना चाहिए। हाँ, लेकिन ये भी है कि आलोक जी को भी पैसे मत दीजिए, क्योंकि आलोक जी ने भी पैसे लिए थे वाई बी गिरी को एडवोकेट रखने के लिए, बाद में रख लिया पी के शाही को। ये बात इन्होंने अनिल जी ने आरोप लगाया, लेकिन ल, अब लगाया है। ये बात पहले ही बोला जा सकता था, पहले नहीं बोला। जब नहीं बोला तो उस बात को छोड़ो। लेकिन अब ये बात करते हैं नीरज की। नीरज क्या है, इसने पीआईएल कर लिया, पीआईएल तो कर दिया, अब बोल रहा है मेरे पास पैसे नहीं, मैं वापस ले लूँगा। भाई जब पैसे नहीं थे तो पहले पीआईएल क्यों किया, पहले क्यों किया? यानी कुल मिलाकर इन तीनों का यही धंधा है कि पैसे दो, हमारा घर बार चले और हम केस करेंगे तो आंदोलन करेंगे और यूट्यूब पे आके आपको सचिवालय का अपडेट देंगे, बस यही। और कार्य इसी कार्यक्रम को ये लोग बार बार रिपीट करते रहते हैं। इन लोगों के पास हर रोज़ हर घंटे अपडेट आते रहते हैं। अनिल जी दिन में कई बार यूट्यूब पे आते हैं, अपडेट देते हैं। आलोक जी तो कम आते हैं, रहा वो नीरज जी, वो भी बार बार आते रहते हैं, अपडेट देते रहते हैं। भैया ये अपडेट लाते कहाँ से हैं, घर बैठ के बना लेते हैं और चंदा मांगते रहते हैं और चंदे के लिए एक दूसरे में लड़ाइयाँ करते हैं, एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं। अभी है कि अनिल जी बोल रहे हैं मुझे हटाना चाहते हैं, इसलिए वो नौ जनवरी को मीटिंग रखा था। ये कहना, इनका कहना है कि मैंने पैसे नहीं मांगा था, झूठा आरोप लगाया जा रहा है, नीरज का कहना है। आलोक जी भी कभी कभी कहते हैं मैं भी केस छोड़ दूंगा, मैं मेरिट के लिए कुछ नहीं, मैं भी छोड़ दूंगा। तो कुल मिला के यही है कि इन सब के बीच में जो है का जो झगड़े का जड़ है वो है पैसा। पैसा आप लोग मत दीजिए, क्योंकि किसी भी, किसी भी आंदोलन में या फिर केस में लाखों का पैसा खर्च नहीं होता है। अगर लाखों का पैसा खर्च होता तो एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। दिलीप झा करके एक के एक अभ्यर्थी है नॉट मेरिट का, उसने पीआईएल किया था और उसका पीआईएल वो खा जी रिजल्ट आ गया, रिजल्ट आ गया उसके पीआईएल का, सुनवाई भी हो गई, सब कुछ हो गया। अब उस अकेले व्यक्ति ने पीआईएल कर दिया तो सोच सकते हैं अकेले में उसने कितना खर्चा आया होगा। अगर उसका लाखों का खर्चा आता तो वो पीआईएल नहीं करता, कर ही नहीं पाता, उसे पैसा कहाँ से आता इतना, अकेला कर दिया उसने। तो इन सब के, क्योंकि क्रिमिनल का केस तो है नहीं, मर्डर तो किया नहीं है कि आपको दस बारह लाख रुपए लगेगा या पाँच लाख रुपए लगेगा, मर्डर तो किया नहीं, मर्डर होता है वहाँ तो दस बारह लाख रुपए दे के लोग छूट जाते हैं, और यहाँ तो कुछ किया ही नहीं है, यहाँ तो सिर्फ एजुकेशन से जुड़ा है, एजुकेशन से जो चीज़ जुड़ा है उसमें फीस उतनी ज़्यादा जाएगी नहीं। तो ये लोग क्या करते हैं, इन लोगों का धंधा बन चुका है, इस धंधे से दूर रहिए, चाहे आप मेरिट में हो या नॉट मेरिट में हो, पैसे मत दीजिए। आप केस करना भी चाहते पहले तो केस कीजिए मत, नॉट मेरिट को केस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मेरिट वालों को केस करना चाहिए क्योंकि इनके साथ अन्याय हो रहा है। अगर आप केस करते भी हैं तो आपको कुल मिलाकर अगर आप आपस में इतने तो हैं ही कि अब एक दस दस पंद्रह व्यक्ति एक दूसरे को जानते हैं। अब दस पंद्रह व्यक्ति अगर पाँच पाँच हज़ार, दस हज़ार दस हज़ार रुपये लगाएँ और दस व्यक्ति हैं, दस दस हज़ार रुपये लगाते हैं तो एक लाख ऐसे ही हो गया, तो एक लाख में आपका केस नहीं हो जाएगा, आराम से करके सुनवाई करवा सकते हैं। तो इन लोगों को पैसे मत दीजिए, या फिर आप दस पंद्रह लोग, बीस लोग, पचास लोग मिलके पैसे इकट्ठा कीजिए और किसी ये नहीं कि हाँ एक व्यक्ति पैसा लेगा उसके बाद हिसाब किताब नहीं देगा, चंदे की लड़ाई करेंगे, ऐसा नहीं है। मिलके अपना आपस में ही करके केस कीजिए, इन लोगों से कोई लेना देना मत रखिए। ये लोग बेवकूफ़ बनाते हैं और बेवकूफ़ बनाते रहेंगे और ये लोग चंदे के नाम पे अपना घर चलाते हैं। कोई शिक्षक बहाली करवाने के लिए कोई योगदान नहीं दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए ऐस इतना ही। बाकी मुझे पता है कुछ लोगों को बुरा लगा होगा, कुछ लोगों को अच्छा लगा होगा। जो नीरज के समर्थक होंगे उनको उस, उसके लिए बुरा लगा होगा कि वो बहुत अच्छा कर रहा है। जो अनिल के समर्थक होंगे उनको लग रहा होगा कि नहीं अनिल बहुत अच्छा कर रहा है। जो आलोक जी के समर्थक होंगे वो बोल रहे हैं कि हाँ आलोक जी बहुत अच्छे कर रहे हैं। वास्तव में तीनों कुछ नहीं कर रहे। हाँ कुल मिलाकर थोड़ा बहुत जो योगदान है ये आलोक जी का है, मैं भी मानता हूँ, वो इन तीनों के मुकाबले बोलने में भी ठीक है। बाकी अनिल जी तो बोलने में आपको पता ही है कितने बढ़िया बोलते हैं। और ये ये तो महामूर्ख है नीरज, नीरज तो महामूर्ख है। कुछ दिन पहले जाके नॉट मेरिट वालों के आंदोलन के साथ गया था, नॉट मेरिट वालों ने जम के कूट दिया। तब इसको समझ में आया कि हाँ अब मुझे मेरिट वालों के साथ जाना है, अब ये मेरिट वालों के लिए खड़ा है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो तीनों व्यक्ति में से थोड़ा बहुत आलोक जी सही है और ये यूँ भी कह सकते हैं सब अपनी अपनी जगह सही है, हो सकता है तीनों अपनी अपनी जगह सही हों, लेकिन जो लड़ाइयाँ होती है ये जो पैसे के चंदे के लिए होता है, ये हिसाब किताब नहीं देते, मेन कारण तो यही है, क्योंकि अगर ये चंदे का पैसे का हिसाब किताब दे तो माना भी जाए कि ये लोग सही हैं, और चंदे का पैसे का हिसाब किताब कोई नहीं देता है। तो ये कुल मिला के कह सकते हैं कि ये तीनों के तीनों ही चोर हैं। इन चोरों को चंदा मत दीजिए। आपको अगर केस करना भी हो तो आराम से दस पंद्रह बीस लोग मिलिए, आपस में पैसे इकट्ठा करके केस कीजिए। अब इन दोनों को, इन लोगों को जो आपने पैसा दे दिया सो दे दिया, अब ये उस पैसे से केस लड़ते हैं तो ठीक है, अब आगे इनको पैसा मत दीजिए। और अनिल जी को भी पैसा मत दीजिए कि सुबह जाए और शाम को वापस आ जाए, ये कोई आंदोलन नहीं है। आंदोलन होता है कि हाँ सुबह गए तो अपना जब तक कुछ नतीजा ना निकले आंदोलन चलता रहे लगातार, तो वहाँ कुछ पैसे खर्च होते हैं जी, सुबह गए हैं दिन भर बैठे हैं, खाना पीना जो भी है वो सब लगेगा। अच्छा सुबह गए और शाम को वापस आ गए, ये कोई आंदोलन है? ये तो सिर्फ ड्रामा है। तो दोस्तों चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।